तो चलो प्यारे बच्चे, कैसे हैं आप लोग? तो हम लोग स्टार्ट करते हैं jee mains के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, और ये लेटेस्ट 2023 के जो सारे क्वेश्चन हैं उसको हम लोग आज करने वाले हैं। तो आई होप कि आप बेहतर तरीके से अप्रैल वाले सेशन की तैयारी कर रहे होंगे। तो पहला क्वेश्चन उठाते हैं, ये कहते हैं देखो ये units में units एंड dimensions, ये पहला, जो चैप्टर है units एंड मेजरमेंट, इससे कुछ क्वेश्चन हम लोग करते हैं। पहला क्वेश्चन है प्लांक्स कांस्टेंट का डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा। तो प्लांक्स कांस्टेंट का अगर देखोगे, प्लांक्स कांस्टेंट, तो प्लांक्स कांस्टेंट आता कहाँ है? तो सबसे जो इजी वाला फार्मूला है तो energy is equal to photon की एच न्यू, ठीक है ना। और एच न्यू अगर न्यू क्या होता है, न्यू जो फ्रीक्वेंसी होती है one upon time period T के इक्वल होती है। तो यहाँ से तुम लिख सकते हो H upon time period T. तो Planck's constant is equal to energy multiplied by time period T. तो एनर्जी का आ जाएगा एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू और टाइम पीरियड टी का कैपिटल टी, तो ये आ जाएगा एम एल का स्क्वायर और टी की पावर माइनस वन। मतलब ये हुआ कि जो है प्लांक्स कांस्टेंट का देखो M L square, M L square T की पावर माइनस टू, मतलब ये आ जाएगा ए से इसका मैचिंग हो रहा है इस वाले का, ठीक है। उसी तरह से अगर मैं देखता हूँ अब ए का मैचिंग इससे हो रहा, स्टॉपिंग पोटेंशियल, दूसरा dimensional formula of stopping potential. तो अगर आप स्टॉपिंग पोटेंशियल की बात करोगे तो ये स्टॉपिंग पोटेंशियल कुछ नहीं, पोटेंशियल ही है। तो पोटेंशियल है तो बेसिकली देखो work done is equal to electrostat में क्या होता है, चार्ज मल्टीप्लाइड बाय पोटेंशियल। तो पोटेंशियल का डायमेंशनल पूरा वर्क अपान चार्ज आ जाएगा। अब वर्क का एनर्जी के बराबर होता है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू और चार्ज का होता है ए टी। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए आ जाया एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस वन। तो देखो कौन सा मैच किया, तो अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल का देखोगे तो ये मैच कर गया, बी से मैच कर गया, मतलब ए का थर्ड है, ए का थर्ड है, मतलब ये ए का थर्ड है, मतलब ये ऑप्शन कभी सही नहीं हो सकता ए का, मतलब ये या तो ये सही है या तो सही है। और बी का जो है, बी का फोर्थ मैच किया, मतलब ये वाला ऑप्शन गलत है, बाकी आगे करने की ज़रूरत नहीं है। This one is the correct solution. और अगर नहीं करना चाहते हो तो कर लो, वर्क फंक्शन फाई की निकाल लो। तो वर्क फंक्शन तीसरा जो वर्क फंक्शन फाई का डायमेंशनल फार्मूला, भाई वर्क फंक्शन क्या होता है, एच न्यू, ये क्या है, ये एनर्जी ही तो है। वर्क फंक्शन क्या है, एनर्जी है, और इसका डायमेंशनल फार्मूला एनर्जी के बराबर होगा, ठीक है। एनर्जी मतलब वर्क के बराबर होता है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। इसका मतलब ये हुआ कि सी का, जो सी है work function M L square T की पावर माइनस टू, ये जो है वो सी से मैच किया, ठीक है। फोर्थ जो है और लास्ट है मोमेंटम, तो momentum P is equal to mass multiplied by velocity, mass का एम होता है, वेलोसिटी का एल टी माइनस टू, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो डी है मोमेंटम का M L T minus two, तो लास्ट जो मोमेंटम है यहाँ पे मोमेंटम का जो होता है वेलोसिटी का एल टी माइनस वन होता है ना, तो एल टी माइनस वन, तो ये जो है बेसिकली मैच किया, दैट इज द डी इसका मैच किया। कुल मिला के इसका ये वाला ऑप्शन सही है। Thanks for watching this video. हमारे चैनल को लाइक करो बच्चों, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और पूरा हम लोग क्वेश्चन ये अपलोड कर रहे हैं। Thank you, bye bye, take care.